हलो गाईज, वेलकम टू माई चैनल, मेरा नाम है राके सोधरी और आज आप यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट चीज देखने जा रहे हैं कि यार मैच को पढ़े कैसे जैसे मैंने आपको पहले वीडियो के अंदर इंटिकरेशन में आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मैंने आपको बहुत सारी ट्रिक्स बताई है कि कैसे फॉर्मूला इसको आप्टही जाए क्याए कॉर्ट सारी चीजे मैंने आपको शिखाए हैं तो यार सबको सबको आज कल इतना ही टाइम है सबके बास कम टाइम है सबको चीए ज़्यादा तो भाई आज मैं आपके लिए वही लेकर आया हूँ तो मैं आज आपको बताऊंगा कि मैच को कैसे पढ़ते है मतलब पांच सीजे बताऊंगा पांच मूल मंत्र है वो जिन्दगी के वो अपने भेजे के अंदर ढाले ना कसम से बता रहा हूँ मैच के अंदर का अभी भी 100 में से नीचे नहीं लाओगे मतलब 90s 100 ही रहोगे हमें सा यह मेरा खुद का experience है मैंने खुद निमाक्स लाई है और मैं यह पांच चीजे बताऊंगा यह ऐसे ही कहीं से उड़के नहीं आई यह मैंने खुद ने experience किये मैंने खुद ने उनको analyze किया है और फिर मैं आपके लिए लेकिया हूँ तो यार यहाँ पे चलो करते हम यह start तो पहला जो point है कि अगर आपको मैंस से प्यारी करना है तो सबसे पहली चीज जो होगी वो होगी कि तीन चीजे कि यार यह मैंस कोई topic हम लिए तो उस topic की जरुरत क्यों पड़ी और वो topic कहां से आया है और वो topic जब आ ही गया तो उसको कैसे करना है मतलब समझ रहे होगे क्यों, कहां और कैसे यह तीन चीजे हम इससा दिमाग के अंदर रखनी चीए कभी भी topic स्टार्ट करो तो यार यह तीनों चीजे फाइंड करने की कोशिस करो कि यार यह कहां से आया है, क्यों आया है, कैसे आया है क्या करना है इसके अंदर न तो यह पहला point हो गया है अगर यह आप समझ गए न तो मतलब आप उस topic की feel ले पाओ गये मतलब आपको बोरिंग नहीं लगेगा या feel आएगी अंदर से की वाओ कुछ कर रहे है हम इसके अंदर है न दूसरे जो मैं point में बताने जा रहा हूँ वो दूसरा point यह है कि यार क्या करना है कि pen and paper तो छाला लेना ही लेना है यार मतलब आप स्टार्ट कर देते हो कोई साभी topic नगे बेट जाते हो यार मत लोग बेटो बहार जाओ कुछ खेलो खुदो अगर आप topic लेके बेट रहे हो तो वहां पे pen and paper होना ही चीए pen and paper नहीं है तो मत पड़ो यार विकार में टाइम खराब कर रहे हो अपना सचवत आ रहा हूं में pen and paper must be in match ना match जैसे कि करो भाई pen and paper होना ही चीए हमेशा तीसरी चीज़ जो मैं आपके बहुत बता रहा हूं कि formula पे ज़्यादा time खराब मत कर रहा हूं कुछ लोग होते हैं कि formulas पहले चलो आज master ने formulas लिखाए है तो चलो formulas बढ़ते हैं तो क्या करेंगे लेके बेड़ जाएंगे formulas की list को और रटते रहेंगे भाई a plus b ka whole square a square plus b square plus 2ab a b square plus b square plus 2ab ऐसा नहीं करने से कुछ नहीं होता यार ऐसा मत करो यार formula ना एक बार आप देख लो अच्छे से फिर एक बार आप उसको relate करने की कोसिस करो यह relate करने वाला ना फंडम में आपको पैशली वीडियो के अंदर बता है कि कैसे relate करते हैं वहां पर जाके देख ले ना यार तो उनको relate करके देखो कि यार जैसे a plus b ka whole square है वो क्या है a minus b ka whole square है वो क्या है उनके अंदर similarities क्या है बस इतना सा देखो आप और थोड़ा बहुत अगर याद करने की कोसिस करो थोड़ा बहुत याद करो ज्यादा time कराब मत करो formulas के अंदर ना अब तीसरी चीज़ जो है कि formulas पर तो हमने ज्यादा time कराब नहीं किया अब जाएंगे ह उठाओ questions करना start कि एक भाई questions जैसे करोगे तो आपको पता जाएगी है formula कौन सा लगने वाला तो वो formula जाओ याद नहीं होगा न आपको याद होगा तो ठीक है नहीं याद होगा वहाँ पर जाके देखो इससे ना दो चीज हो रही है एक तो आपका जो formula रटने की जो आदत ही वो चली जाएगी time खराब नहीं होगा और जो तीसरी चीज जो सबसे ज़्यादा important होगी कि वो आपको पता चलेगा कि यार इस question के अंदर कौनसा formula अपलाई हो रहा है और वो formula apply क्यों हुआ है ना तो यह सबसे ज़्यादा चीज समसे ज़्यादा ही important है तो यार formula जना ऐस पांस line का question है तो पहले line से आपने start की last में जाती जाती line के अंदर तो आप गुम हो गए कि यार पहली line के अंदर क्या था तो भाई इसका ना एक ही solution मिल सकता है आपको पहली line पढ़ो भाई answer लिखो और answer के अंदर पहली line के अंदर जो चीजे दे रखिये वो लिखो दूसर स्टार्ट कर दो लिखना स्टार्ट कर दो वहां पर यार आप लिखो गे ना तब ली तो जाहेगा अब आप एक ही CD को देख लो आप घर के अंदर को CDS बनती है तो कैसे बनती है एक एक ही तो बनती है step wise या कारिगर आता है और एक दिन के अंदर ही पूरी CDS बना के से निये कुछ नहीं होने वाला भाई घर पे दाओ और सो अराम से ऐसा कुछ नहीं होने वाला तो क्या करना आपको एक एक CD बनानी है मतलब पहला को संग जैसे को संग किया पहला step किया दूसरा step किया या मैस के अंदर होता ने कि अगर आप स्टार्ट कर दिना तो आपको CDS अ यार पहले तो कि जो topic आया है वो क्यों आया है कैसे आया और कहां से आया है यह तीन चीजे पहले के अंदर दूसरी pen and paper is must है ना तीसरी जो होती है कि formulas को जादा मत रटो यार formulas को जादा मत रटो और चोती चीज़ जो है कि यार caution जो करते है ना तो caution जब आप करोगे तो वो क इसे relate करके याद रखना है ना और पांच भी चीज जो है कि यार start तो करो start करने वाली की जीत होती है अब यार start ही नहीं करोगे तो फिर तो बैठे रहो गर पे ऐसे करके कुछ नहीं होने वाला उससे तो thank you guys अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो like subscribe वाला बटन दबा देना नहीं जा कि कम से कम पड़ी तो ले ना